असलाम लेकुम विवर्स विवर्स जैसा के आप जानते हैं कि आजकल हर जगा स्कोर्टी कैमरे लगे हुए होती हैं जो 24 गिंटे रिकॉर्डिंग कर रहे होती हैं आज किस वीडियो में हम आपको कैमरे से रिकॉर्ड होने वाले कुछ ऐसे मोमेंट दिखाएंगे जो इनसान के महमोगमान में भी नहीं होती है विवर्स जब इनसान फ्री बैठा हो तो अक्सर उसे नीद आने लग जाती है जैसा कि इस शाप में दो वरकर एक तो पहले ही सो रहा था जबकि दूसरा चियर पे बैठा जूल रहा था जैसे ही उसे नीद का जटका लगता है तो चियर अपना बैलनस खो देती है और वो शक्स सिदा नीचे जा गिरता है जब वो उगता है तो इसकी शकल फिर देखने वाली होती है कैमरे में रिकार्ड होने वाला ये बहुत फ़नी सीन था वीवर्स आपने बहुत से एक्सपर्ट मिस्टरी देखे होंगे लेकर ये जो वीडियो में काम कर रहा है इससे एक्सपर्ट मिस्टरी आपने कभी नहीं देखा होगा इस वीडियो में दो मिस्टरी एक पिलर बना रहे थे ये अपने काम में ऐसे बिजी दिखाई दे रहे थे जैसे इन से बड़ा एक्सपर्ट मिस्तरी तो कोई हो ही नहीं सकता लेकिन अभी ये इंटे लगा ही रहे थे कि चानक से ये पिलर नीचे आन गिता है और ना सिरफ बिलर बलके बिलर अपने साथ मिस्तरी को भी नीचे ले आता है इस मिस्तरी के लिए ये दिन बहुत बुरा था विवर्ज इस वीडियो में आप देख रहे हैं कि एक लड़की फर्ष पर पोचा लगा रही है लेकर इतने में एक शक्स अंदर एंटर होता है जैसे ही वो अंदर आता है फर्ष पर फिसल कर गिर पड़ता है वो दुबारा से उटने की कोशिश करता है लेकर फिर फिसल कर गिर जाता है बार बार फिसलते देखकर उसे लड़की की हंसी निगल जाती है कैमरे में रिकॉर्ड होने वाला ये बहुती फ़नी सीन था वीवर्ज इस वीडियो में दो आत्मी एक बंद शाप के सामने लेटेवे होते हैं कि एचानक दो चुहे उचलते कुदते वहां आ निकलते हैं इन मेंसे एक चुहा तो भाग जाता है जबके दूसरा चुहा एक शक्स की निकर में घुस जाता है ये शक्स घुबरा कर चुहे को निकर में जाते देखकर ये शक्स घुबरा कर उखता है और फूरान अपने निकर जाड़ना शुरू कर देता है और सबसे मज़े की बात ही है कि इसका साथ ही उस्चुहे के निकलने के इंतजार में जूता लेके खड़ा हो जाता है ये सीन वांकी बहुत फनी था विवर्ज आपने बहुत से बच्चों को स्लाइडिंग करते देखा होगा लेकन क्या आपने कभी किसी जानवर को स्लाइडिंग करते हुए देखा है जैसा कि आप इस वीडियो में देखेंगे कि एक बकरी स्लाइडिंग जूले पे स्लाइडिंग करते हुए आ रही है इस बकरी को मज़े से जूला लेते देखकर एक और बकरी का पर दिल लल जाता है और वो भी आकर स्लाइडिंग जूले पर जूला लेना शुरू कर देती है दोस्तों यह सीन वाकि बहुत फनी था